Hello guys, welcome back to my YouTube channel Technical Deepak 2TD। Guys, अगर आप अपने किसी भी ऐप को, यूट्यूब को, व्हाट्सएप को, फेसबुक को या किसी भी ऐप को छुपाना चाहते हो अपने मोबाइल में और आप जब चाहें तब उसे वापस यूज कर लें, यानी कि चला लें, उसमें जो भी देखना है वो देख लें, उसके बाद में फिर से छुपा दें। अगर आपको ऐसा करना है, किसी भी ऐप को अपने मोबाइल में छुपाना है बिना डिलीट किए, तो इस वीडियो को लाइक कर दो, चैनल को सब्सक्राइब कर दो और बेल आइकन को ऑल पर सेलेक्ट कर लो, जिससे मैं कोई भी वीडियो अपलोड करूंगा उसकी नोटिफिकेशन आप तक पहुंच जाएगी और आप उस वीडियो का फ़ायदा उठा पाएंगे। गाइस, आपको अपने मोबाइल में किसी भी ऐप को हाइड करने के लिए सबसे पहले आपको अपने मोबाइल की सेटिंग्स में जाना होगा। आपको अपने मोबाइल की सेटिंग्स को ढूंढ लेना है। यहाँ पर मेरे मोबाइल में ये सेटिंग्स है। अब मैं अपने मोबाइल की सेटिंग्स में आ चुका हूँ। सेटिंग्स में आने के बाद यहाँ पर आपको नीचे आना है। यहाँ पर आपको मिलेगा होम स्क्रीन का ऑप्शन। अगर आपको होम स्क्रीन का ऑप्शन नहीं मिल रहा है तो आपको ऊपर यहाँ पर सर्च का ऑप्शन मिलता है, आपको इस पर क्लिक कर देना है। इस पर आप जैसे क्लिक करेंगे यहाँ पर आपको लिखना है होम स्क्रीन। यहाँ पर आप होम स्क्रीन जैसे लिखेंगे वैसे आपके सामने ऊपर ही होम स्क्रीन का ऑप्शन आ जाएगा। मुझे वहाँ पे मिल गया था तो मैं वहाँ से ही चला जाता हूँ। तो मैं यहाँ पर होम स्क्रीन के ऑप्शन पर क्लिक कर देता हूँ। तो यहाँ पर मैंने होम स्क्रीन के ऑप्शन पर क्लिक कर दिया। अब आपको यहाँ पर क्या मिलता है, अब आपको यहाँ पर बहुत सारे ऑप्शन मिल जाते हैं, लेकिन अब आपको क्या करना है, अब आपको नीचे आना है। नीचे आने के बाद यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा hide apps on home and apps screen, आपको इस पर क्लिक कर देना है। इस पर आप जैसे क्लिक करेंगे उसके बाद में आपके सामने आपके मोबाइल में जितने भी ऐप हैं वो सब के सब यहाँ पर आपको मिल जाएंगे। अगर आपको कोई भी ऐप नहीं मिलता है तो आप यहाँ पर ऊपर सर्च का ऑप्शन जो मिलता है आपको यहाँ पर इस सर्च वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। सर्च वाले ऑप्शन पर आप जैसे क्लिक करेंगे यहाँ पर आप उसका नाम लिखिए, जैसे मैं यहाँ पर यूट्यूब लिख देता हूँ तो यहाँ पर यूट्यूब ऊपर ही आ चुका है। तो गाइस यहाँ से आप सर्च भी कर सकते हैं। अगर आपको ऐसे मिल रहा है तो अच्छी बात है। तो मैं यहाँ पर क्या करूँगा, यहाँ पर जैसे मैं फेसबुक हो गया, फेसबुक होने के बाद यहाँ पर इंस्टाग्राम हो गया, इंस्टाग्राम और यूट्यूब इतने को तीन को हाइड करके आपको दिखाऊंगा। यहाँ पर आपको सेलेक्ट कर लेना है जिस भी ऐप को हाइड करना है। उसके बाद में आपको नीचे डन का ऑप्शन मिलता है, आपको इस पर क्लिक करना है। इस पर क्लिक करने के बाद अब आप वापस जब अपने मोबाइल की स्क्रीन पर जाएंगे तो यहाँ से देख सकते हैं कि वो तीनों ऐप गायब हो चुके हैं। यहाँ पर था मेरा इंस्टाग्राम, यहाँ पर यूट्यूब था, वो गायब हो चुके हैं, और इधर फेसबुक था, फेसबुक भी गायब हो चुका है। अब इन्हें वापस कैसे लाना है, इन्हें अगर आपको चलाना है, इन्हें यूज करना है तो आपको वापस भी लाना पड़ेगा। वापस लाने के लिए आपको दोबारा से सेटिंग के ऑप्शन पर क्लिक करना है। उसके बाद में आपको यहाँ पर होम स्क्रीन के ऑप्शन पर क्लिक करना है। उसके बाद में यहाँ पर आपको hide apps के ऑप्शन पर क्लिक करना है, hide apps on home screen and इस ऐप स्क्रीन, आपको इस पर क्लिक करना है। उसके बाद में यहाँ पर आपको वो ऐप मिल जाएंगे। अब आपको यहाँ पर जो इनके ऐप्स के ऊपर यहाँ पर आपको जो रेड वाला यहाँ पर ऊपर से दिखाई दे रहा है, आपको इसे हटा देना है। इस पर आपको क्लिक करना है, ये हट जाएगा। उसके बाद में आपको यहाँ पर डन के ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। अब जो आपके ऐप हट गए थे, जो यहाँ से होम स्क्रीन से गायब हो चुके थे, वो अब आपके मोबाइल में आ जाएंगे दोबारा से। यहाँ पर देख सकते हैं ये तीनों ऐप यहाँ पर आ चुके हैं ऐप्स स्क्रीन में। तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना ऐसी टिप्स एंड ट्रिक्स के लिए।